ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदा बनी रहे। ये वीडियो कुंभ यानी कि Aquarius के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है मंगल महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में। मंगल महाराज 26 अगस्त को आपके चौथे घर को छोड़कर आपके पंचम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। 26 अगस्त से 20 अक्टूबर 2024 तक यहीं पे उनका प्रवास रहेगा। मंगल एक अति विशेष ग्रह है। ग्रहों की बात करें तो उनको ग्रहों का सेनापति कहा जाता है। लीडरशिप के कारक हैं, स्किल्स के कारक हैं, लॉजिकल थिंकिंग, बल, शारीरिक बल, बौद्धिक क्षमता, वाक्य पटुता, बहुत चीज़ों का कारकत्व तो मंगल के पास है। प्रॉपर्टी, भाई बहन, अनेक उनके कारकत्व हैं। और यदि आप हर व्यक्ति की कुंडली देखें तो दो भावों के स्वामी होते हैं। आपके लिए वो तीसरे घर के स्वामी हैं, यानी कि एक उपचय स्थान, और दसवें घर के स्वामी है दूसरा उपचय स्थान, बहुत अच्छा है। कर्म भाव के स्वामी हैं। और मंगल की तीन दृष्टियां भी होती हैं। मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी आपके अष्टम पर, मंगल की सातवीं पड़ेगी आपके लाभ पर, और मंगल की आठवीं पड़ेगी आपके बारहवें घर पर। तो ये कितनी चीज़ों पर प्रभाव मंगल का एक साथ होता है। और जब भी कोई ग्रह राशि बदलता है तो वो बाकी कुछ ग्रहों के साथ भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली संबंध बनाता है। जैसे यहाँ पर मंगल शनि के साथ संबंध बना रहे हैं, क्योंकि शनि और मंगल एक दूसरे से त्रिकोण में है। ये भी धर्म त्रिकोण, ये भी धर्म त्रिकोण। और इसके साथ ही मंगल की चौथी दृष्टि रहेगी नीच के शुक्र पर और साथ में केतु पर, तो ये भी कुछ प्रभाव लेकर आएगा जीवन में। तो इसीलिए अति विशेष ये योग रहेगा, ये मंगल का गोचर रहेगा। इसका क्या अच्छा क्या बुरा प्रभाव रहेगा, दोनों ही चीज़ों की विवेचना अपने स्तर पर करने का प्रयास करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि मकर कर कुंभ है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। आ, मेरा मानना है कि लग्न राशि से देखेंगे तो अच्छा है, नहीं पता तो चंद्र राशि यदि आपकी कुंभ है तो भी अवश्य देख सकते हैं। आ, कुछ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। शुरू करते हैं। मंगल पंचम भाव में है। सबसे पहले ग्रह जहाँ पे आता है उस भाव का रिजल्ट ज़्यादा देता है। तो पंचम में मंगल है। सबसे पहला क्या होगा, मंगल एक्टिवेटर है, मंगल गति है। चंद्रमा की तरह मंगल उस भाव को बल और गति प्रदान करते हैं। आ, क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में मंगल प्रथम भाव के स्वामी है, इसलिए इनिशिएटर हम मंगल को बोलते हैं। तो पंचम में जब मंगल आते हैं तो आपका जो थॉट प्रोसेस है, आपके जो आइडियाज़ हैं, वो इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट हो जाते हैं। यानी कि आप सोच के बैठे थे ये करना है वो करना है, लेकिन कर नहीं पा रहे थे। ये वो समय है जब आपके आइडियाज़ इम्प्लीमेंट हो जाएंगे।
तो एक बहुत अच्छा और बहुत विशेष प्रभाव यहाँ पर रहता है। पंचम के मंगल व्यक्ति को बहुत लॉजिकल करते हैं, आपको बहुत लॉजिकल आइडियाज़ आएंगे। और इसके साथ ही पंचम के जो मंगल होते हैं व्यक्ति के अंदर रिस्क टेकिंग एबिलिटी भी बढ़ाते हैं कि जो तीसरा भाव है ये कहीं ना कहीं इनिशिएट करवाता है। और मंगल तीसरे भाव के स्वामी भी हैं और खुद जैसे मैंने कहा चीज़ों को इनिशिएट करने के लिए काम आते हैं। तो ये वो समय है जब आप बहुत सारे आपके प्लान जो लंबे हों, शॉर्ट टर्म हो, आने वाले हों, उन सब के बारे में कुछ ना कुछ इम्प्लीमेंटेबल कर पाएंगे, यानी कि उन चीज़ों को धरातल पर उतार पाएंगे। कई बार होता है हम सोच के बहुत कुछ बैठते हैं, जब करने जाते हैं तो चीज़ें बदल जाती हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, यहाँ पर विशेष फल मिलेंगे आपको। पंचम भाव लक्ष्मी है, लक्ष्मी स्थान है और मंगल पराक्रम है, तो अपने पराक्रम से लक्ष्मी अर्जित कर पाएंगे, इतनी आपके अंदर क्षमता रहेगी। बहुत अच्छा है ये भी। और इसके साथ ही स्टूडेंट्स का भाव है, तो पंचम में जब मंगल आते हैं तो स्टूडेंट्स को अति विशेष लाभ मिलता है, क्योंकि अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका होता है तो अच्छा रहेगा और स्टूडेंट्स का कॉन्फिडेंस भी बहुत अच्छा रहेगा। पंचम भाव थॉट प्रोसेस का है, आपका ओवरऑल कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, एक पॉजिटिविटी आपके अंदर दिखेगी। तो बहुत अच्छी चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं मंगल के पंचम में गोचर के कारण। मंगल तीसरे घर के स्वामी हैं और पंचम से ग्यारहवें घर के स्वामी हैं, यानी कि स्टूडेंट्स को लाभ तो होगा ही। इसके साथ ही आप देखेंगे कि आप अपने कई इच्छाओं के भी यहाँ पे पूर्ति कर पाएंगे, क्योंकि इच्छाओं के भाव के स्वामी यानी कि काम त्रिकोण के स्वामी पंचम में बैठे हैं। ये बता रहा है कि आपकी कई इच्छाएं आपके आइडियाज़ के थ्रू यहाँ पर पूर्ण हो पाएंगी। तो अति विशेष यहाँ पर फल दिख रहे हैं। पंचम के जो मंगल होते हैं वो कहीं ना कहीं व्यक्ति को या उसके अंदर जो एक साधना करने की क्षमता है या कहिए जो तप करने की क्षमता है। अब तप को हम केवल साधना मंत्र जाप से नहीं देखना चाहिए। जो व्यक्ति कोई तप करना जानता है, कुछ बड़ा करना चाहता है ना, उसके लिए पहले उसको तप करना पड़ता है। तो यहाँ पर अगर आप कुछ बड़ा करना चाह रहे थे, उसके स्टार्ट करने के लिए ये जो समय है बहुत अच्छा है। जो बड़े बड़े काम होते हैं वो बाद में तो दिखते हैं बहुत बड़े काम हैं, लेकिन शुरू तो कहीं ना कहीं छोटे चीज़ से ही होता है ना। तो ये अपने जीवन में कुछ बड़ा कार्य करने के लिए सबसे प्रयुक्त, सबसे उत्तम समय है। अच्छा टाइम है, इसका लाभ उठाएगा। मंगल आपके चौथ दसवें घर के स्वामी भी है। पहले तो ये राजयोग बन रहा है क्योंकि केंद्र के स्वामी त्रिकोण में है, तो करियर में भी लाभ होगा क्योंकि करियर के भाव के स्वामी ही हैं, और पंचम में बन रहा है तो पुनः वही जो मैंने कहा, इस सबका लाभ मिलेगा आपको, लक्ष्मी आदि, आइडियाज़ आदि। अब क्योंकि दसवें के स्वामी अपने से अष्टम में है, ये दो चीज़ें इंडिकेट कर रहे हैं कि जॉब चेंज करना चाह रहे थे, योग बन सकता है, या फिर अचानक से आपका डिपार्टमेंट भी चेंज हो सकता है। अगर आप बड़ी कंपनी में काम करते हैं तो आपका डिपार्टमेंटल चेंज, आपकी ड्यूटीज़ रिस्पॉन्सिबिलिटी चेंज हो सकती है। तो ठीक है, अगर आप चाह रहे थे कुछ बदलाव तो बहुत अच्छा समय है। और क्योंकि ये भाव कहीं ना कहीं नॉलेज का भी है, स्टडीज़ का कहा जाता है, तो आपको अपने करियर के बारे में कुछ नया जानने का अवसर प्राप्त होगा, आपको अपने आप को रीबिल्ड करने का अवसर प्राप्त होगा, आपको अपने करियर को एनहेंस करने का अपनी नॉलेज के द्वारा अवसर प्राप्त होगा। तो ये भी बहुत अच्छी चीज़ें यहाँ पर दिख रही हैं।
लेकिन मंगल के पंचम में आने का बुरा प्रभाव क्या होता है? बहुत व्याकुलता रहती है। शास्त्र कहते हैं कि पंचम का मंगल व्यक्ति को व्याकुल बनाता है, उसके अंदर वात बढ़ जाता है। अब ये आयुर्वेद का टर्म है, वात क्या होता है ना, बॉडी में वायु बढ़ती है और जब वात प्रकृति बढ़ती है तो व्यक्ति के अंदर जल्दबाजी रहती है। जो भी वात प्रकृति का व्यक्ति होगा ना, जिसके अंदर वात की प्रधानता होगी, वो थोड़ा सा पतला सा होगा लेकिन हमेशा विचलित सा रहेगा, घूमता रहेगा, सोचता रहेगा, चिंतित रहेगा। तो यहाँ पर पंचम के मंगल वात बढ़ाते हैं और व्याकुलता बहुत बढ़ाते हैं, तो आप बहुत व्याकुल रहेंगे, एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा रहेगी, उस पर कंट्रोल करना है। पंचम के मंगल संतान के लिए अच्छे नहीं होते। इसका अर्थ क्या हुआ? एक तो आपकी संतान को चोट आदि लग सकती है, इंजरी हो सकती है। दूसरा, अगर आप गर्भवती हैं, ऑब्वियसली महिलाओं के लिए कहेंगे तो, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि गर्भवती महिलाओं को यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकती है। और इसके साथ ही पंचम के मंगल संतान से संबंध भी खराब करते हैं, तो इन सब चीज़ों पर आपको बहुत ध्यान देना है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं उनको भी ध्यान देने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि पंचम में मंगल रिलेशनशिप में बहुत एग्रेशन लेकर आते हैं, एक दूसरे को समझ नहीं पाते, इच्छाएं बहुत बढ़ जाती हैं, डिमांडिंग बहुत हो जाते हैं और फिर प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो इस चीज़ पर ध्यान देने की आवश्यकता आपको अवश्य है। शनि मंगल का त्रिकोण योग बन रहा है। हाँ, एक चीज़ भूल गया, मंगल प्रॉपर्टी के कारक हैं और मंगल चौथे से दूसरे भाव में बैठे, यानी कि प्रॉपर्टी से कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। कोई प्रॉपर्टी रेंट आउट करके, कोई प्रॉपर्टी बेच के मैं नहीं कहूँगा, लेकिन प्रॉपर्टी से लाभ स्पेशली यहाँ पर यही है कि अगर कोई प्रॉपर्टी खाली पड़ी थी, आ, नहीं नहीं रेंट पे चढ़ रही थी, लीज पे नहीं जा रही थी, तो वहाँ से कुछ लाभ प्राप्त आपको हो सकता है। आ, मंगल का शनि से त्रिकोण योग बन रहा है, तो शनि लग्नेश है, मंगल आपके कर्मेश हैं, तो लग्न और कर्म का त्रिकोण योग पुनः कहूँगा बहुत कार्यपूर्ण होंगे। कार्यों में एक सफलता तो प्राप्त होगी, कार्यों को गति प्रदान होगी, आप बहुत एक्टिव हो जाएंगे। ये धर्म का स्थान है। मैं हमेशा कहता हूँ कि संस्कृत में कई एक चीज़ के कई मतलब होते हैं। तो धर्म तो एक तो पूजा पाठ वाला हुआ, एक धर्म आपकी ड्यूटीज़, आप हर चीज़ के प्रति, हर ड्यूटी, हर रिस्पॉन्सिबिलिटी के प्रति बहुत सजग रहेंगे और उसके कारण भी आपको सफलता प्राप्त होगी। तो ये भी अच्छी चीज़ें दिख रही है। नेगेटिव थोड़ा सा क्या है कि शनि बारहवें घर के स्वामी भी हैं और जब त्रिकोण योग बनता है तो थोड़ा सा वही जैसे मैंने कहा एंग्जाइटी बढ़ती है, और यदि कोई हेल्थ इशू ऑलरेडी है तो थोड़ा केयरफुल रहेगा, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति जिसको हेल्थ इशू है वो थोड़ा सा अनकेयरफुल हो जाता है, उसके कारण प्रॉब्लम्स फेस करता है, तो ध्यान दीजिएगा। मंगल की दृष्टियों की बात करते हैं। मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी अष्टम भाव पर। अब ये अच्छा बुरा दोनों प्रभाव लेकर आएगा। पुनः दसवें से ग्यारहवां लग्न से अष्टम, यानी कि जॉब चेंज के योग बन रहे हैं मंगल की दृष्टि द्वारा। और यहाँ पर क्योंकि केतु है, यानी कि एक ब्रेक दिखाते हैं, तो जो जॉब में चेंज ला रहे थे उनको योग, उनका लिए योग बन जाता है। शुक्र है जो योग कारक है और शुक्र पर मंगल की दृष्टि, योग कारक पर कर्म के स्थान की दृष्टि, तो आपके कई कार्य पूर्ण होंगे। अष्टम भाव है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, क्योंकि प्रॉपर्टी के कारक है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का स्थान है, वहां से लाभ मिल सकता है, रुका काम बन सकता है। और योग कारक अष्टम में यानी कि रुका हुआ पैसा, रुके हुए, रुका हुआ धन, रुका हुआ कोई काम, हर चीज़ में आपको पूर्णता प्राप्त होगी। ध्यान क्या देना है, केतु अष्टम में, शुक्र अष्टम में, गुप्त शत्रुओं से बच के रहेगा, यानी कि जो सामने तो आपके अपने बनते हैं, और ऐसे लोग बहुत होते हैं, सामने तो आपके अपने बनेंगे कि हाँ हम तो आपका ही चाहते हैं सब कुछ भला, लेकिन आपके जहाँ पे आपने उनकी तरफ पीठ करी, खंजर उन्होंने डाल दिया। तो आपको यहाँ पर अपने गुप्त शत्रुओं से बहुत सजग रहना, किसी पर भरोसा मत कीजिएगा, कोई कितना भी निकटतम व्यक्ति हो, स्पेशली धन के मामले में बिल्कुल भरोसा, भरोसा मत कीजिएगा। तो यहाँ पर गुप्त शत्रुओं से ध्यान पूर्वक आपको बचना है। और मैरिड लाइफ पर थोड़ा प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि सप्तम से दूसरा भाव है और ये मांगल्य स्थान कहा जाता है। अष्टम भाव को, लग्न से अष्टम को मांगल्य स्थान कहा जाता है। नीच के शुक्र ऑलरेडी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आते हैं, केतु के साथ बैठे हैं तो प्रॉब्लम और बढ़ेगी, और मंगल की दृष्टि फिर मैरिड लाइफ में एग्रेशन लेके आती है। तो थोड़ा सा मैरिड लाइफ पर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि प्रॉब्लम्स थोड़ी सी परसिस्ट यहाँ पर होती हुई दिख रही हैं। और इसके साथ ही अष्टम भाव ज्ञान का होता है, गुण विद्याओं का होता है, और केतु है तो आपको कुछ नया रिसर्च करने का, केवल स्टडीज़ की बात नहीं कर रहा, कुछ नया जीवन में ट्राई करने का, रिसर्च करने का मौका प्राप्त होता है। मंगल की सातवीं दृष्टि लाभ स्थान पर। मंगल क्या है? कर्म स्थान। लाभ स्थान को देख रहे हैं, कर्म के स्वामी है, लाभ को देख रहे हैं। ये अपने आप में बहुत अच्छा योग होता है। कर्म और भाग्य, कर्म और लाभ का अगर योग हो जाता है, तो यानी कि एफर्ट्स will yield result, यानी कि एफर्ट्स में आपको लाभ प्राप्त होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे अधिकतम जो आपके कार्य है, जो भी आप काम करेंगे इस ऑलमोस्ट दो महीने के कालखंड में, उसमें सफलता प्राप्त होगी। और मंगल क्योंकि आपके तीसरे घर के स्वामी हैं, काम त्रिकोण, काम त्रिकोण को देख रहे हैं, इच्छाओं की पूर्ति हंड्रेड परसेंट है, तो ये बहुत अच्छा है, लाभ उठाइएगा। मंगल क्योंकि आपके दसवें घर के स्वामी हैं, अगर आप आ, अपने कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ना चाह रहे थे तो यहाँ पर बहुत मौके आपको मिलेंगे। बस मंगल है तो मेहनत करने के लिए रेडी रहिएगा। मंगल की आठवीं दृष्टि रहेगी बारहवें घर पर, और बारहवां घर क्या है आपका? विदेश का, और ये मंगल की उच्च की राशि है। तो कोई भी ग्रह अगर अपनी राशि, उच्च की राशि, मूल त्रिकोण राशि आदि को देखते हैं तो उस भाव को स्ट्रॉन्ग करते हैं। तो बारहवां भाव हुआ स्ट्रॉन्ग, यानी कि विदेश में सफलता, विदेश से सफलता, विदेश के कार्यों में पूर्णता। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए अति विशेष दिख रही हैं, इन सब चीज़ों का लाभ उठाइएगा। लेकिन क्योंकि आ, मंगल बारहवें घर को देख रहे हैं तो खर्चे थोड़े से बढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा उसका। और थोड़ी सी इंजरी के योग भी बारहवें घर पर बन जाते हैं, स्पेशली पाँव की इंजरी, सर की इंजरी, इन चीज़ों पर ध्यान देंगे तो अवश्य आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ओवरऑल बहुत अच्छी चीज़ें हैं, इनका लाभ उठाइएगा। जो कुछ नेगेटिव चीज़ें पिन पॉइंट की हैं उनका ध्यान दीजिएगा।
आ, सेहत की बात करें तो पेट के रोग बहुत तंग करेंगे, जिनको हृदय संबंधित रोग है बहुत ध्यान दें। गुप्त रोग तंग कर सकते हैं, एस टी डी जिनको हम कहते हैं, आ, या कोई प्राइवेट पार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम तंग कर सकती है। पाइल्स आप आदि की प्रॉब्लम है आपको तो वो परेशानी ज़्यादा रहेगी और नसों के रोग तंग करेंगे, तो इन पर ध्यान दीजिएगा। उपाय स्वरूप क्या करना है, एक जटा वाला नारियल लेना है, उसको कलावे से तीन बार बांधना है, चंदन का तिलक लगाना है, बेसन के हलवे का जो गुड़ में बना हो उसका भोग लगाना है, तिल के तेल के दो दिए अर्पण करने हैं और बजरंग बाण का दो बार पाठ करना है। इच्छा पूरी श्रद्धा से और स्वेच्छा से अवश्य इस उपाय को कीजिएगा, अच्छे रिजल्ट आपको अवश्य प्राप्त होंगे। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।